तो गैस अगर आपको पुझेट है 10,000 के आसपास और आप एक नया स्मार्टफॉन लेने का सोच रहे हैं तो इन्फिनिक्स के तरफ से जल्दी एक नया स्मार्टफॉन मार्केट के अंदर आने वाला है फौन के बारे में दोस्तों सबी information हमें मिल चुकी है इसके साथ या दोस्तों इसकी design बागरा भी निकल कर सामने आई है तो आज किस वीडियो में गईस हम बात करने वाले हैं फौन के सबी specs के बारे में इसकी design के बारे में इसके साथ ही गईस हम बात करेंगी कि ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में कब तक देखने को मिल सकता है और क्या प्राइजिंग वगरा दोस्तों इस स्मार्टफोन की होने वाली है तो स्वागत अब सबका टेक रोज पर जनकारी के लिए वीडियो में अंट तक बनी रहें और दोस्तों चैनल पर पहली वर आए हैं तो सस्क्राइब कर लिजिए ताकि आप कुछी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहें तो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि Infinix की Not Toil स्रीज एक मिटरन सेग्मेंट के अंदर मिलने वाले स्मार्टफोन की स्रीज है और इस स्रीज के अंदर काफी कमाल के स्मार्टफोन काफी अच्छे स्पेक्स के साथ में आपको देखने को मिलते हैं अब इसी स्रीज के अंदर Infinix Not Toil i स्मार्टफोन जल्दी आने वाला है तो फटाबट से बात करते हैं स्मार्टफोन के सभी specs के बारे में और देखते हैं गईस की कैसा स्मार्टफोन ही आप सब के लिए रहेगा अगर first of all दोस्तो हम बात करते हैं स्मार्टफोन की design के बारे में तो आप देख सकते हैं स्कीन पर कि इस फोन की जो design है वो निकल कर सामने आ चुकी है इसके back side में plastic की body दी गई है इसके साथ ही दोस्तो triple camera setup फ्लेश लाइट के support के साथ में यहाँ पर आपको मिलता है और अगर front side की बात करते हैं guys तो front side में एक बड़ी display यू नोचक डियान के साथ में यहाँ पर आपको मिलेगी तो design वगरा दोस्तो स्मार्टफोन का काफी बढ़िया दिया गया है और काफी कमाल के धन फिलिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी अगर design के बात दोस्तो हम nest बात करते हैं स्मार्टफोन की display के बारे में तो यहाँ पर गईस आपको 6.7 इंचिस की एक AMOLED दिस्पले देखने को मिलेगी जो की Full HD Plus Regulation के साथ में आएगी तो brightness और कलस बगरा दोस्तो यहाँ पर आपको काफी बढ़िया देखने को मिल जाएंगे और काफी कमाल का view experience आप यहाँ पर expect क कर सकते हैं अगर display के बाद दोस्तो हम नेश्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की performance के बारे में तो यहाँ पर गईस आपको media tech की तरफ से Helio G85 चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि gaming चिपसेट है तो हलकी फलकी यहाँ पर आप gaming बगर आभी कर सकते हैं इसके लाब अगई से यह यहाँ पर आपको RAM की 2 options 4GB और 6GB देखने को मिलेंगे जो की 128GB तक की switch के साथ में आएंगे जिसे आप microcard की मदद से 2 TV तक बढ़ा सकते हैं तो performance बाज दोस्तो एक अच्छा option आप सब के लिए इस प्राइज में रहने वाला है और normal touch दोस्तो आप easily यहाँ पर complete कर सकते हैं साइड केमरा AI sensor यहाँ पर होने वाला है और अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर front camera के बारे में तो front side में 8MP का एक selfie camera आपको देखने को मिलेगा जिससे काफी ठीक ठाक selfies और वीडियो कॉलिंग अगर दोस्तों आप कर सकेंगे अगर cameras के बात करते हैं स्मार् स्मार्टफोन को चार्ज भी यहाँ पर आप कर सकते हैं अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो side mount and fingerprint scanner का support यहाँ पर आपको मिलेगा साथी 3.5 mm का audio jack और USB Type-C का support भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसके लाब गई स्मार्टफोन Android 12 पर वर सकता है सुग इसी ती सारे information इंफिनिक्स नॉट ट्वार्टफोन के सभी specs के बारे में आप मताइग आप इस phone के बारे में क्या सोचते हैं और क्या विस phone को लेने में इंट्रेस्टेट होंगे अगर आपका कोई और भी comment हो गई तो आप वो भी लिख सकते हैं फिलाल इस वी कर दो कर दो ओदिए कोर में कहीं अभलते हैं घए NICK